Hello everyone, versatile nature channel में आपका हार्दिक स्वागत है। तो आज मैंने जो Grow bags मंगाए हैं फ्लिपकार्ट से, वही आपके साथ शेयर करूंगी कि इनमें soil mix कैसे बनाएं और इनके लिए और Grow bags के लिए और कैसे इनमें फिल करें सॉइल को। तो यही आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो पर ऐसे ही बने रहें, पूरी वीडियो देखिएगा। और ये आप देख सकते हैं सारे ये Grow bags हैं, मैंने जहाँ से मंगवाए हैं फ्लिपकार्ट से, उसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे दिया है, वो आप देख लीजिएगा अगर आपको भी मंगवाना है। ये पंद्रह बाई बारह के Grow bags हैं और ये टोमेटो प्लांट्स या फिर कोई बड़े प्लांट्स अगर आपको लगाने हैं, जैसे ब्रिंजल के, बैंगन के, लंबे बैंगन हैं, एग प्लांट्स है, वाइट वाले जो बैंगन आते हैं वो, या कोई भी आपको बड़े सब्जियों के प्लांट्स लगाने हैं तो उनके लिए काफ़ी अच्छी साइज़ है इसकी। बारह बाई पंद्रह जो है वो काफ़ी अच्छी साइज़ होती है। और इसमें जो मिट्टी हम लोग फिल करते हैं वो वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए। तो चलिए इसकी soil mix पर अब बात करते हैं। उससे पहले ये पहले वाले आप Grow bags देख सकते हैं, ये नाइन बाई नाइन के हैं, छोटे वाले हैं जो मैंने लास्ट ईयर मंगवाए थे और इनका भी लिंक जो है एक वीडियो में मैंने दे रखा है, अगर आपको भी मंगवाना है तो आप वीडियो चेक कर सकते हैं। और ये वाला जो ब्लू वाला आप देख सकते हैं Grow bag, ये वाला जो है ये बहुत बड़ा Grow bag है और इसमें मैंने बहुत सारी जो बेलों वाली सब्जियां होती है वो लगा रखी है गर्मियों की। तो अभी मेरे जो Vegetable garden है उसमें अलग-अलग टाइप की सब्जियां जो गर्मी की है वो सारी लग रही हैं। धीरे-धीरे सारे जो सीड्स हैं वो मैं लगा रही हूँ। तो जैसे जैसे ग्रो होंगी आपके साथ ज़रूर शेयर करती रहूँगी। और इसके जो ड्रेनेज सिस्टम है Grow bag का, उसको सही रखने के लिए आप इसमें जो छेद दिए होते हैं, कम से कम दो या तीन छेद दिए होते हैं, वो साइज़ के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर बड़ा Grow bag है तो तीन छेद होंगे और छोटा Grow bag है तो दो छेद होते हैं। तो उसमें आप ऐसे कपड़ा लगा सकते हैं या नारियल के जो छिलके होते हैं वो लग रख सकते हैं। मटकी के टुकड़े अगर इसमें रखते हैं तो फिर वो फटने के चांसेस रहते हैं Grow bag के, तो इसलिए ये चीज़ ध्यान रखिए, कपड़ा लगा दीजिए आप उसमें या नारियल के छिलके रख दीजिए। और soil mix में स्टोन डस्ट आप यूज़ कर सकते हैं, ये स्टोन डस्ट है, और रिवर सैंड आप यूज़ कर सकते हैं, और ये cow dung है, cow dung आप यूज़ कर सकते हैं। और इसी में मैंने vermicompost भी मिलाया हुआ है। और ये सब मिला के और मैंने इस तरीके से ये soil mix तैयार की है। और अभी मैं इन सबको मिक्स कर रही हूँ, जितना भी soil mix के अंदर मिक्स किया है उन सबको मैं।
प्रॉपरली मिक्स करके और टूल की मदद से और इसे Grow bags में भरने वाली हूँ सारी मिट्टी को। और इसमें जो अगर आपको पता नहीं चले कि कितनी Garden soil वगैरह लेनी है तो जो आपके Grow bag की साइज़ है उसके अकॉर्डिंग आप देख लीजिए कि कितने Grow bag है। मेरे पास पाँच Grow bag है और एक कट्टा मिट्टी है, जो एक बोरी मिट्टी होती है, एक बोरी मिट्टी है और उसमें मैंने एक बोरी cow dung और vermicompost पहले से ही मिलाया हुआ है और बाकी उसमें मैंने स्टोन डस्ट और एक बड़ा कटोरा मैंने इसमें स्टोन डस्ट यूज़ किया है, चॉक पाउडर यूज़ किया है और रिवर सैंड यूज़ की है और उन सबको मैं मिक्स कर रही हूँ। और इन सबको मिक्स करने के बाद इसमें चाहें तो आप coco pit भी डाल सकते हैं क्योंकि ये सब terrace garden में रहेगा, तो अगर आप टेरेस पर को हल्का रखना चाहते हैं तो coco pit भी मिक्स कर सकते हैं। मैंने इसमें इस मिट्टी में लास्ट ईयर ही coco pit मिक्स की थी, तो मैंने इसमें coco pit की मात्रा जो है इस बार कम रखी है क्योंकि वो पहले से ही मिक्सड है, तो वैसे ही मिट्टी बहुत हल्की और पोरस है। तो ये मिट्टी अच्छी सी तैयार हो चुकी है। मैंने इसमें लीफ कंपोस्ट भी मिलाया हुआ है, तो आपके पास अगर लीफ कंपोस्ट है सूखा हुआ तो वो भी आप मिला सकते हैं। और फंगस के लिए आप इसमें वुड ऐश या राख मिला सकते हैं। मैंने राख इसमें मिलाई हुई है क्योंकि हम इसमें कोई केमिकल यूज़ नहीं करते, सभी ऑर्गेनिक चीज़ें ही यूज़ करनी है। तो इस तरीके से आप अपने Grow bag को भर लीजिए।
तो ऐसे Grow bag आप मिट्टी से ही भर लीजिए। ये सारा जो soil mix है इसमें डालना है और कम से कम दो तीन इंच तक आपको ऊपर की साइड Grow bag में खाली रखना है ताकि हम और फिर कभी और भी कोई खाद देना चाहें, इसमें कोई फर्टिलाइज़र देना चाहें तो उसके लिए थोड़ा स्पेस रहे। तो इतनी मिट्टी लेनी है। ये आप देख सकते हैं कितनी पोरस मिट्टी बनी है। आप इसमें चाहें तो बोन मिल भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप यूज़ करते हैं तो। मैं वेजिटेरियन फैमिली से हूँ तो हमारे इधर बोन मिल यूज़ नहीं करते, हम उसकी जगह अनियन पील और बनाना पील और किचन वेस्ट यूज़ करते हैं या लीफ कंपोस्ट यूज़ करते हैं। तो जैसे भी आपके इधर अवेलेबल हो और आप जो भी अपने गार्डन में यूज़ करते हैं उस तरीके की फर्टिलाइज़र्स यूज़ कर लीजिए इसमें। तो इस तरीके से मैंने ये सारे Grow bags फिल किए हैं। तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा। और ये आप देख सकते हैं पूरे मेरे गार्डन में मिट्टी मिट्टी फैली हुई है क्योंकि अभी पूरा वेजिटेबल जो गार्डन है टेरेस पर उसमें पूरा मैं साफ़ सफाई और पुरानी जो मिट्टी है उसको रिन्यू करना, Grow bags भरना और सारे जो पुराने प्लांट से हटाना, वीड्स हटाना, यही सब काम चल रहा है। Thank you.